नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। अभी आप स्क्रीन पर एक पेपर देख सकते हैं और ये पेपर प्रैक्टिकल का पेपर है, ट्रेड Electrician का, ITI 2nd year का। टोटल मार्क आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है 250 नंबर और इसमें जो आपको समय दिया जाएगा 8 घंटे का समय दिया जाएगा यदि आप प्रैक्टिकल का एग्जाम देने जा रहे हैं तो। तो चलिए इसके बारे में आपको पूरी जानकारी देते हैं किस तरह के क्वेश्चन आते हैं और यदि आप प्रैक्टिकल लिखना चाहते हैं अच्छे से तो कैसे आप लिख पाएंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पर क्वेश्चन के ऊपर मोटी हेडिंग में लिखा हुआ आपको नज़र आ रहा होगा अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चन, मतलब कि सभी क्वेश्चन आपको करना है। इसके बाद साथियों आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन भी देखने को मिल जाएगा, जिसमें पहला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है कि construct and test a half wave rectifier, मतलब कि हाफ वेव रेक्टिफायर का निर्माण और परीक्षण करें। और ये कितने नंबर का क्वेश्चन है, तो 100 नंबर का क्वेश्चन है, आप यहाँ पर मिला लीजिए। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर कहा जा रहा है perform speed control of DC motor by field and armature control method, मतलब कि फील्ड और आर्मेचर नियंत्रण विधि द्वारा डीसी मोटर की गति नियंत्रण करें। ये आपका क्वेश्चन नंबर 2 हो गया। ये कितने नंबर का क्वेश्चन है, तो आप यहाँ पर ध्यान से देखिए, ये भी आपका 100 नंबर का क्वेश्चन है। तीसरा जो क्वेश्चन है साथियों, test for continuity and insulation resistance of a three phase induction motor, मतलब साथियों थ्री चरण प्रेरण मोटर की निरंतरता और इंसुलेशन प्रतिरोध के लिए परीक्षण, इसका आपको प्रयोग लिखने के लिए आएगा। और ये कितने नंबर का क्वेश्चन है, तो 50 नंबर का क्वेश्चन है। तो सर चलिए यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर सॉल्व करते हैं, जो कि रेक्टिफायर से यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है हाफ वेव रेक्टिफायर का निर्माण और परीक्षण करने के लिए। तो यहाँ पर पहला जो प्रयोग है आप कैसे लिखेंगे, तो पहला प्रयोग लिखने के लिए सबसे पहले आपको जो हेडिंग दागना पड़ेगा, उद्देश्य का हेडिंग दागना पड़ेगा। जैसे कि आप स्क्रीन पर देखिए, उद्देश्य आपको हेडिंग दागना है और उसके नीचे आपको लिखना है अर्ध तरंग दृष्टिकारी परिपथ का परीक्षण एवं उनका अध्ययन करना। ये आपका हेडिंग के नीचे रहेगा। इसके बाद आपको इसके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए, तो आप यहाँ पर परिचय हेडिंग दागेंगे और परिचय में साथियों आपको क्या लिखना है ध्यान से देख लीजिएगा। यहाँ पर आपको लिखना है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, थोड़ा सा ये लंबा है, इसमें लिखना है अर्ध तरंग दृष्टिकारी परिपथ के परीक्षण में दो डायोड लगे होते हैं जो प्रत्यावर्ती धारा एसी को डीसी में परिवर्तित करते हैं और अर्ध तरंग दृष्टिकारी में दी, अ, में दो, अ, इनपुट जो होते हैं वो एसी सप्लाई को केवल धनात्मक अर्धचालक को अर्धचालक में चालान होता है, इससे ये प्रत्येक अर्धक्रम पर डीसी मिलती है। ये आपको जो लिखना है परिचय में, या और भी आपके पास इसके संबंधित कोई भी जानकारी है तो आप लिख सकते हैं। ऐसा नहीं कि यही आपको सेम टू सेम लिखना है, नहीं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। यदि आपके पास इसके बारे में जानकारी है तो आप लिख सकते हैं। इसके बाद साथियों आपका अगला हेडिंग जो रहेगा आवश्यक उपकरण और सामग्री का हेडिंग रहेगा, जिसमें आपको लिखना है सोल्डरिंग आयरन, कास्टिंग प्लायर, चिमटी, पेचकस, मल्टीमीटर, वोल्ट मीटर, ट्रांसफार्मर। और इसके बाद आपका जो होगा कार्बन प्रतिरोध होगा। ये आपका जो लिखना है आवश्यक उपकरण और सामग्री हेडिंग दाग कर नीचे लिखना है। इसके बाद अगला जो आपका पड़ेगा सुरक्षा सावधानियां और निर्देश का हेडिंग, इसमें आपको लिखना है इलेक्ट्रोलाइट संधारित को लगाते समय पोलरिटी का ध्यान रखें। दूसरी बात, अर्ध तरंग दृष्टिकारी का परिपथ बनाते समय विशेष सावधानी से सभी संयोजन लगाएं। और तीसरे में आपको लिखना है परिपथ के सभी अवयव उचित क्षमता के हो। और चौथे नंबर पे सभी संयोजनों की सोल्डरिंग उचित प्रकार से कर लें। ये टोटल आपको जो चार लिखना है ये सुरक्षा सावधानियां में आपका रहेगा, नोट कर लीजिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, सॉरी अगले यहाँ पर हेडिंग की ओर देखिए, जिसमें अगला हेडिंग आपका पड़ेगा कार्यविधि का। कार्यविधि में आपको ये लिखना होता है कि आपने ये प्रयोग किया तो किस तरह आपने प्रयोग किया, वो सभी चीज़ों को आपको क्रम वाइज लिखना होता है। जैसे कि पहला आप देखिए, जिसमें साथियों यहाँ पर लिखा गया है कि परिपथ आरेख के अनुसार नोटबुक पर बनाते और चेक करते हैं। दूसरी बात, मल्टीमीटर से ट्रांसफार्मर कैपेसिटरों और रेजिस्टेंसों को चेक करते हैं। और तीसरी बात, एक चिचिस पर ट्रांसफार्मर को नट बोल्ट से लगाते हैं। और चौथे नंबर पे ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी वाइंडिंग के दोनों सिरों पर डायोड लगाते हैं। ये आपका जो हो गया कार्यविधि हो गया। कार्यविधि लिखने के बाद आपको एक और हेडिंग लिखना है जो कि यहाँ पर मैंने कवर नहीं किया है, वो आपका हेडिंग रहेगा परिणाम का। जी हाँ साथियों, ये आप हेडिंग दागेंगे परिणाम का, और परिणाम में आपको लिखना है ये जो प्रयोग है आपने सफलतापूर्वक किया, मतलब कि हाफ वेव रेक्टिफायर का निर्माण और परीक्षण का आपने प्रयोग सफलतापूर्वक किया, ये सफलतापूर्वक संपन्न हुआ, ऐसे भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं परिणाम हेडिंग दाग कर। और ये जो आपका है सौ नंबर का क्वेश्चन हो गया। तो इस तरह आप इसको आसानी से कर सकते हैं। अब यहीं पर यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन देखिए साथियों, दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है कि perform speed control of DC motor by field and armature control method, मतलब कि फील्ड और आर्मेचर नियंत्रण विधि द्वारा डीसी मोटर की गति नियंत्रण करें। ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। तो चलिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दो को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दो साथियों आपके सामने, जिसमें यहाँ पर दिखाया गया है, और यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको जो हेडिंग दागना है उस हेडिंग का नाम है उद्देश्य।
उद्देश्य हेडिंग दागना है और उसमें आपको लिखना है फील्ड कंट्रोल विधि और आर्मेचर कंट्रोल विधि का प्रयोग शंट सीरीज और कंपाउंड मोटर की स्पीड को नियंत्रित करना। ये आपका उद्देश्य हेडिंग में रह जाएगा। और इसके बारे में आपको थोड़ा बहुत और जानकारी है तो आप एक और हेडिंग दागिएगा परिचय का। जी हाँ, परिचय का हेडिंग दागिएगा और उसमें आपको लिखना है इसके बारे में। यहाँ पर आप इसके बारे में दो शब्द लिख दीजिएगा और आपका ये कंप्लीट हो जाएगा। और यहाँ पर आपको बताएं यहाँ पर इसका कैसे फिगर बनता है, तो फिगर को आप ध्यान से देखिए, शंट फील्ड और यहाँ पर रियोस्टेट आर्मेचर डीसी सप्लाई यहाँ पर दिखाया गया है। तो फिगर आपका कुछ इस प्रकार इसका बनने वाला है। और यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो एक और आपका हेडिंग रहेगा प्रस्तावना का, तो प्रस्तावना आप छोड़ दीजिएगा। अब यहाँ पर डायरेक्ट आप अगला हेडिंग दागिएगा, जो कि अगला हेडिंग आपका रहेगा औजार, उपकरण और सामग्री का, जिसमें साथियों यहाँ पर आपको लिखना है इंसुलेटेड कम्बिनेशन प्लायर की जरूरत पड़ती है इसमें, तो आप सबसे पहले इसको लिखेंगे। उसके बाद इंसुलेटेड साइड कटिंग प्लायर, इसमें इसकी भी ज़रूरत पड़ती है। और थ्री नंबर पे आपका Electrician चाकू रहेगा और फोर नंबर पे छोटा पेचकस रहेगा और फाइव नंबर पे पेचकस आपका रहेगा। और ध्यान रखिएगा, और सामग्री में जो आपका रहेगा साथियों पीवीसी वायर भी रहेगा और 200 वाट के लैंप सहित सीरीज टेस्टिंग बोर्ड भी रहेगा, फ्यूज तार 10 एम्पियर और 500 ओम का 2 एम्पियर का रियोस्टेट रहेगा और यहाँ पर 100 ओम 5 एम्पियर का रियोस्टेट भी रहेगा। तो ये जो चीज़ें आपकी आ जाएगी आवश्यक उपकरण और सामग्री हेडिंग लिखने के बाद नीचे आपको लिखना पड़ेगा। नीचे आप आएंगे साथियों तो इसके बाद यहाँ पर मोटर और उपकरण के बारे में भी आप लिख सकते हैं, यदि आपके पास जानकारी है तो आप इसको लिख सकते हैं। या आप अगला हेडिंग यहाँ पर दागेंगे साथियों, जिसमें आपको लिखना है कार्यविधि, और कार्यविधि में लिखना है पहले एक सर्किट डायग्राम बनाओ और इसे चेक कर लें। दूसरे में आपको लिखना है सीरीज टेस्टिंग बोर्ड की सहायता से मोटर और स्टार्टर के टर्मिनल को पहचान कर लो। और तीसरे नंबर पे आपको लिखना है यहाँ पर मोटर को कंट्रोल करने के दो तरीके जो कि नीचे यहाँ पर दिखाए गए, जो कि यहाँ पर पहला तरीका, दूसरा तरीका और तीसरा तरीका आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो ये आपका जो हो गया साथियों क्वेश्चन नंबर दो सॉल्व हो गया। अब यहाँ पर इसको सॉल्व करने के बाद आपको यहाँ पर एक और हेडिंग दागना पड़ेगा, यहाँ पर सावधानियाँ का मतलब कि आप इस प्रयोग को किए तो किन किन यहाँ पर बातों को ध्यान में रखते हुए आपने इस सावधानी को यहाँ पर इस प्रयोग को किया, तो उन सभी सावधानियों को आपको लिखना पड़ेगा। जैसे कि कनेक्शन सही कसे होने चाहिए, स्टार्ट करते समय रियोस्टेट का पूरा रेजिस्टेंस सर्किट में काट देना चाहिए, या तीसरे में आपको लिखना है स्टार्टर के हैंडल को बहुत धीरे से घुमाना और जब हैंडल ऑन स्थिति पर पहुंच जाए तो मोटर को।
लिखी हुई स्पीड पर चलाना चाहिए। और फोर नंबर पे आपको लिखना है फील्ड एक्साइटेशन विधि में आर को कम करके मोटर की अधिक कंट्रोल होनी चाहिए। तो ये सारी जो चीज़ें आपकी हो जाएगी सावधानियां में हो जी। सावधानियां में यहाँ पर लिखने के बाद आपको अगला हेडिंग इसमें दागना है जो कि परिणाम का। जी हाँ साथियों, ध्यान दीजिएगा, परिणाम का आपको अगला हेडिंग यहाँ पर दागना पड़ेगा, जिसमें आपको यहाँ पर साथियों लिखना है परिणाम में कि फील्ड और आर्मेचर नियंत्रण विधि द्वारा डीसी मोटर की गति नियंत्रण का प्रयोग सफलतापूर्वक संपन्न हुआ। और ये जो आपका हो जाएगा साथियों सौ नंबर का क्वेश्चन आप आसानी से कर पाएंगे, बिल्कुल आसान है। अब यहाँ पर ये तो आपका हो गया। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन जो कि पूछा जा रहा है, क्वेश्चन में आप आते हैं, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन में यहाँ पर साथियों अगला यहाँ पर पूछा जा रहा है कि test for continuity and insulation resistance of three phase induction motor, ये पचास नंबर का क्वेश्चन है। और इसको साथियों मैं आपको बता दूं, ये मैंने कवर नहीं किया है क्योंकि मेरे पास दो बुक है और दोनों बुक में मैंने यहाँ पर इसको देखा, ये जो है क्वेश्चन नहीं मिल रहा था। तो आपके पास कोई अदर बुक है जिसमें ये क्वेश्चन दिया गया है तो आप उसको देख लीजिएगा और मेरे व्हाट्सएप पर भी सेंड कर दीजिएगा। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप डायरेक्ट मुझसे संपर्क भी कर सकते हैं।